नमस्काल विजारतियों, मैं राजिंद्र मीना, सहायक आचारे, राजकिय मावेद्जाले पारासी, इस वीडियो लेक्चर के थुरू, आप सब का स्वालत करता हूँ। स्टुडेंट्स, हम पीएससी, पार्ट सेकेंड के पेपर थर्ड के अंतरगट, यूनिट सेकेंड का अध्यन कर रहे हैं। इस यूनिट को आगे बढ़ाते हुए, आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। इस टॉपिक का नाम है बच्चों। MONOPORIAL AND SYMPODIAL GROка in STAMPS स्टार्ट करते हैं तो MONOPORIAL and SYMPODIAL ब्रांचिंग या GROq तो इस लेक्चर के दवारा हम जानेंगि कि MONOPO tower growth क्या होती है, SYMPODIAL । ग्रोथ क्या होती है, दुरों में अंतर क्या होता है। और जो sympodial branching होती है ये कितने प्रिकार की होती है दोरणों के दोरा हम चानने का प्रयास करेंगे ठीक है बच्चों स्टार्ट करते हैं जली से Monopodial and Sympodial branching या growth ठीक है The manner and extent of the branching of the shoot is determined by the terminal bud ठीक है देखो बच्चों ये मुख तना है ये तब तक व्रद्धी करेगा जब तक की इसके शीष पर एक बढ़ पाई जाती है इसको हम बोलते हैं terminal bud ये तना है ठीक है shoot है इसके शीष पर एक बढ़ पाई जाती है इसको बोलते हैं terminal bud ये terminal bud जब तक active रहेगी तब तक ये तना व्रद्धी करेगा जैसे ही ये terminal bud inactive होई तो ये तना व्रद्धी करना बंद करेगा ठीक है आगी बार समझ में the manner and extent of the branching of the shoot is determined by the terminal bud ठीक है terminal bud का योगदान है depending upon the extent of activity of the terminal bud branching may be of the following two types अब इस terminal जो बढ़ है उसकी activity के आधार पर जो branching pattern है या branch की जो growth है बच्छों वो दो प्रकार में हो सकती है पहला है monopodial growth या monopodial branching दूसरा है sympodial growth या sympodial branching ठीक है अब बारी बारी से इसको हम देख लेते हैं से पहले start करते हैं बच्छों monopodial growth या monopodial branching बच्छों इसका दूसरा नाम है indefinite growth या indefinite branching या racimos branching ठीक है तो indefinite शब्द से ही शायद आपको समझ में आ रहा होगा कि monopodial प्रकार जो monopodial प्रकार की जो व्रद्धी होती है वो व्रद्धी असीमित प्रकार की होगी ठीक है बच्छों अब असीमित प्रद्धी कब होगी मैं आपको बता है अभी जब terminal बढ़ है वो लगातार सक्रियता बनाए रखें या उसकी activity चालो रहें तो monopodial प्रकार की व्रद्धी तब पाई जाती है जब जो terminal बढ़ है जो शूट के apex भाग में पाई जारी है वो अपनी activity लगातार करती रहें ठीक है इसको पढ़ लेते हैं एक बार in this type of branching the terminal bud grows indefinitely इस प्रकार की जो branching है उसमें terminal growth जो terminal bud है sorry terminal जो बढ़ है वो indefinitely व्रद्धी करती रहती है उसकी सक्रिता लगातार अंत समय तक चलती रहती है और इस कारण से and thus the man stem continues to grow indefinitely इसकी terminal बढ़ की सक्रिता है कारण या इसकी व्रद्धी की कारण मुख्य जो तना होता है उसकी व्रद्धी आसिमित प्रकार की होती है lateral branches are developed in acropital succession from the man stem अब यह देखो यह diagram देखो इसमें यह हो गया अपना man shoot यह होगी इसकी terminal bird अब यह मुख्यक्षत है तो इससे शाखाय भी निकलेंगी तो इसकी जो lateral branches है वो ऐक्रोग बिटल क्रम में बनेंगी सबसे पहले जो नीचे की और सबसे बनेंगी इसके बाद में क्रमश है और की और बढ़ते जाएगी अधार्थ इस प्रकार के जो ग्रोथ है उसमें सबसे पहले जो लेटल ब्रांचे नहां बनेंगी, नीचे क्यों है, उसे बात में सबसे नहीं जो ब्रांचे बनेंगी वो है, शीष क्यों है, ठीक है, तो, इन डेसी मोस ब्रांचे नहीं जो बनेंगी, तो, इस ब्रकार की बिद्दी होती है बच्चों, जिसमें की जो मुख्य जो तनह है, उसके शीष पर पाजाने वारे टर्मिनल बढ़ है, वो असमें दृद्धी करती है, इसके असमें दृद्धी करने की वज़े से, जो मुख्य अक्षय है, वो भी असमें दृद्धी करेगा, और साथ में साथ ही, जो मुख्य तने से निकलने वाले जो लेटरल ब्रांचे हैं, वो एक्रोपिटल क्रब में अपनी दर्शाएंगी, ठीक है, इस प्रकार की बिद्धी है, मोनोपोडिल ब्रद्धी कहलाती है, नेक्स बढ़ते हैं, पहला पढ़ लिया हमने मोनोपोडिल प्रकार की ब्रद्धी या ब्रांचेंग, अब हम पढ़ेंगे सिंपोडियल या फिर डेफिनेट या फिर साइमोज प्रकार की ब्रांचेंग, बच्चों या पोजिट है अपना सिंपोडिल प्रकार की ब्रत्ध नहीं होते हैं को समय के बाद में अपनी अक्टिविटी को समाप कर लेती है after certain period it ceases to grow so that the growth of the man's stem is definite जैसे ही इसने अपनी व्रद्धी अपनी अक्टिविटी को बंद कर लिया तो यह मुख्याक्षय है इसके व्रद्धी बंद हो जाएगी as the terminal bird becomes inactive क्योंकि terminal bird inactive हो जाती है then lateral bird grows just below it and becomes more active अब देखो terminal bird तो हो गई inactive लेकिन पादप को व्रद्धी तो कर नहीं है तो क्या होता है इसमें जो lateral birds होती है वो अपनी activity को बढ़ा देती है after certain period the growth of these branches sees and again lateral branches are produced from them ठीक है माले जीए terminal bird की वैसे इसके रद्धी हो गई हासित मतलब definite उसके बाद मैं इससे lateral branch निकली माले जीए lateral branch के लिए अब यह मुख्यक्ष यह हो गया अब यह भी इसके शीष पर भी terminal bird हो जाएगी तो इसकी प्रद्धी भी हो गई अब इसके बाद में क्या होगा यहां से माले जीए एक और शाखा निकल दी जाएगी ठीक है तो इस successive form में जो है एक के बाद एक के बाद जो है branches बन दी जाएगी ठीक है दुबार सुन जाएता हम आपको as dough as the terminal bud becomes inactive the lateral bird grows just below it and becomes more active ठीक है after certain period the growth growth of these branches seeds and again a lateral branches are produced from them the process is repeated and the type of branching is called simus branching यह process चलती रहती है इसके व्रद्धी सीमित हो गई ये बना इसकी व्रद्धी पी सीमित हो गई इसके बाद मैं से ये बनेगा इसकी व्रद्धी सीमित हो गई तो laterパट दोबरा से जाएगी ये बन गया तो इस तरह से process स्जर्थ रहती है क्या इसकिते हैं? It may be of the following types यह जो simporeal प्रकार की जो गद्धी होती है विच्चों यह तीन प्रकार की हो सकती है Uniporous, Biporous और Multiporous ठीक है यह important है यह exam में आता है इसको आब आधर लिज़ेगा Monopodal और Simporeal Growth का जो कुष्ण से पका exam में आता है दियान दिएगा जो सिंपोर्डल जो ब्रांचिंग होती है वो तीर प्रकार की होती है यूनुपेरस, बाइपेरस या मल्टी पेरस इसके अलग नाम हो रहा है यूनिपेरस को बोलते हैं मोनोकेसियल साइम बहुत इम्पोरेंट है यह वच्चो एक्जाम मैं पूछते हैं बताइए मोनोकेसियल साइम क्या है डाइकेसियल साइम और पॉलीकेसियल साइम ठीक है समझ में आ रहा है ना ओके तो हम पढ़ते हैं पहले सिंपोर्डल ग्रोथ में पहला है uniparious या monocasin sign दूसेरा है bipolarious गे अधिसा है multi यह polytasin sign तो uniparious में पढ़ते हैं when only one lateral branch developed in CMOS branching it is known as uniparious CMOS branching ठीए पहले मोडा मोडा idea ले ले लिदे हैं बच-ो जब mokhhy अक्ष से या mokhhy तने से केवल एक लेटरल ब्रांच उत्पन होगी तो इसे हम क्या बोलते हैं यूनी पैरस कंडिशन ठीक है अगर जो मुख्य अक्ष्य है उससे दो लेटरल ब्रांचे डबलप होगी तो उससे हम बोलेंगे बाई पैरस अगर मुख्य अक्ष्य तना है उससे दो से अधिक लेटरल ब्रांचे डबलप होगी तो उससे हम बोलेंगे बल्टी पैरस या पॉलिकेसियल साइम इसमें ध्यार अपने वाली बात क्या है बच्चों मुख्य अक्ष्य की रद्धिय है वो सी में तो हो जाती है पता ही आप सब में टर्मिनल बर्ड इनेक्टिव बने के काराण ठीक है इस समझ में आगया अब देखिए इसके डिडिल बात पड़ेंगे तो बाई पैरस समझ में आगया आपको वें टू लेटरल बर्ड स ब्रांच इस डबलप बिलो दा एपिकल बर्ड इट इस नोन एन बाई पैरस और ट्र्यू सैंड एक्जामपल है इसका मिराबिस जलापा देखिए इसका डियाग्राम यह है यह एक मुख्य अक्ष है इसकी टर्मिनल बर्ड हो गई इनेक्टिव इसकी वैसे इसकी ग्रोथ हो गई डेफिनेट और इससे दो लेटरल ब्रांचेश निकल रही है दो है नी बाई बाई पैरस ठीक है मल्टी पैरस वेन मोर देन टू लेटरल ब्रांचेश आ डबड़ लोदा एपिकल बड़ इसनोन अट मल्टी पैरस साइंड एक्जामपल इसका नीरियम ठीक है अब ये यूनी पैरस महत्पूर है किसके भी दो प्रकार होते है पहले तो समझ में आगए आपको की मुक्य ब्रांच से मुक्य शाका से केवल एक ही लेटरल ब्रांच निकलेगी तो इसलिए इसको बोल गया है यूनी पैरस है अब मोनोपेसियल अब ठीक है अब आगे देखते है दा सक्सेसिव लेटरल ब्रांच इस में डबलप ओन दा सेम साइड सो देट दा ब्रांच इपरस लाएक है हैलिक्स और दिस टाइप ओफ उन साइडेट ब्रांच इस लोन आज हैलिकोट साइम देखो बच्चो ये यूनी पैरस जो साइम है दो प्रकार का होता है एक तो होता है हैलिकोईड और एक होता है स्कॉर्प्योइड ठीक है है हैलिकोईड और दूसरा है स्कॉर्प्योइड या जिग्जग ठीक है तो अब ये हैलिकोईड प्रकार का होता है इसमें रहता हूं मैं आपको माली जी यह है मुखषा का इसकी रद्धी होगी सीमित इसके बाद मैं यहां से निकली इसकी एक लेटरल ब्रांच यह विसकी रद्धी सीमित हो गई तो जो हेलिकोइट प्रकार होता है उसमें बच्चों केवल एक ही दिशामे या एक ही साइड से जो है नई जो लेटरल ब्रांच है डबलप हो गया बाली जी यह है तो यहां से बाली जी एक यह ब्रांच निकली अब इसी डिरेक्शन में एक और उसके बाद में एक और और एक और ठीक है यह देखिए इस डिरेक्शन में क्लॉकवाइज डिरेक्शन में यह कोई सी बस्ती है इसमें हमने फोटो में डियाग्राम में दिखा है क्लॉकवाइज या अंटिक्लॉकवाइज बस्ती है लेकिन ये एक ही दिशां में जाएंगी, दीक्जिए, अगर इस मेन अक्षा, राइट साइड है, तो सारी के-सारी जो है, इस इसका ऻाइड साइड ही हो गया, ये मेन बराँच है, इस सह निख लिखनी, यह भी राइट साइड राइट साइड ठीक है तो यह इस प्रकार के दोबरा जो बन सरशना है वो हैलिकोट टाइप के लाती है ठीक है देखे पढ़ लेते दोबरा से दा सक्सेसिव लेटरल ब्रांच में डवलप ऑन दा सेम साइड इस चब्द महत्पून है सेम साइड सेम साइड में जो है लेटर ब्रांचे बनेंगी इसके कारण जो है सरशना हैलिक्स टाइप में बनेगी इसलिए इसको हैलिकोट साहें कहते हैं ठीक है लेकिन अब यह तो हो गया है है दूसरा हो रहा है स्कॉर्पवड पर्वड में वेटा क्या होगा यह मुख्य अक्षिम एक लेटर ब्रांच के लिए माने जी यहां से है ना वहन्दा सक्सेसिव लेटर ब्रांचे डबलब ओन दा अल्टरनेट साइड सो देट अपैस भी अरेज इन जिग्जग मैनर अपोजट साइज से निकलेंगी यह एक लेटर ब्रांच के लिए उसके बाद में मैलेज यह यहां यह हो गया तो टेक्निकल ही निकल ली तो यहां से चीज़ थी अभी लेकिन नहीं यह एक यहां से निकल गया इसके बाद में यहां से निकल गया एक इधर निकल गया उसके बाद में नेक्स यहां से निकलेगा ठीक इसके बाद में यहां से वर्धी करेगा तो इस प्रकार से कहीं जिग-जग पटेशन बन गी डिखिये डिखरम देख लिज्या हम यह मुकिश्ट है यह इसकी लेटरल प्रांच तो एक बार यहां से शाकन हुआ एक बार यहां से हुआ एक बार यहां से हुआ एक बार यहां से हुआ तो यह जिग-जग-जग-फोम में इस प्रकार से जो है अपने व्रद्धी को दर्शाएगा ठीक है तो यह हो गया कि यूनि पैरस ठीक है बच्चो तो कि इस टॉपिक के मादियम से हमने कि अंद्धे मारीasय स्टी प्रूण क्या है मोनोपोडियल के और जो सिंपोडियल जो डी है या पैटर्न है उसको जानने सब्रहर करने का प्रियाद है दो प्रकार की आप पो में ने बता यह कि मोनिपोडियल की सो है इसको इंडेफिनेट प्रकार का शाखन या ग्रोथ भी बोलते हैं जबकि जो सिंपोडियल ग्रोथ है उसको definite प्रकार का भी बोलते हैं और जो डेफि钓 .. जो सिंपोडियल ग्रोथ है और उसको भी हमने तीन तीन भाकों में बाट के उसका थेकजहाता था MONOCe-Ceisty, डाय केसिल और پाली केसील प्रकार कनेुगे जो प्रकार है उसके भी हमने दो प्रकार पड़े पहला है हेलिकॉइड और दूसरा है स्कॉर्पॉइड ठीक है बच्चों तो । आज केस लेक्शर में इतना ही वीडियो देखने के लिए देखने वाड़